नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में नहीं चलेगा नमस्कार, सभी को बोलना होगा जोहार। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand में अब सभी को जोहार बोलना होगा। जोहार आदिवासी संस्कृति और परंपरा से जुड़ा हुआ है। Jharkhand में सभी को अभिवादन करते समय जोहार बोलना होगा। इसके लिए सभी प्रशासनिक अधिकारियों को निर्देश दिया जा चुका है। Jharkhand में नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल नहीं चलेगा। सभी की अपनी संस्कृति होती है। हमारी आदिवासी संस्कृति में जोहार महत्वपूर्ण है। आगे उन्होंने कहा है कि देश में सर्वोच्च पद पर एक भी आदिवासी जज नहीं है, बड़े वकील नहीं है, तो हम आदिवासियों को इंसाफ कौन दिलाएगा। आप लोग को मैं यह बता दूं कि वर्तमान में देश की जेलों में सबसे अधिक आदिवासी व दलित ही बंद हैं। विपक्ष आदिवासियों को आपस में लड़ाने में लगी हुई है। जहां लड़ाई झगड़े होते हैं वहीं भाजपा सरकार बनाती है। यहां के लोगों को इसको समझाना होगा और अपने राज्य को अमन चैन के साथ रखना होगा। उन्होंने कहा है कि सरकार सर्वजन पेंशन योजना के तहत सभी जरूरतमंदों को पेंशन देने का काम कर रही है। 1932 का खतियान मानेगा वही Jharkhand पर करेगा राज। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने 1932 के खतियान को लेकर अपनी मंशा बिल्कुल स्पष्ट कर दी है। मंगलवार को चाईबासा के खुटकट्टी मैदान में कोल्हान वासियों को संबोधित करते हुए Hemant सोरेन ने कहा है कि जो 1932 का खतियान मानेगा वही Jharkhand पर राज करेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि खतियान का आधार 1932 मानेंगे तो Jharkhand जल जाएगा। हम देखते हैं कि कौन इसे नहीं मानता है। मुख्यमंत्री ने खतियानी जोहार यात्रा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand को अलग राज्य बनने के लिए 20 साल पहले जब गुरुजी शिबू सोरेन ने बोला था, तब बाहरी बोलते थे कि आदिवासी क्या अलग राज्य बनाएंगे। यहाँ के आदिवासियों और मूलवासियों ने 30 से 35 साल की लंबी लड़ाई लड़ी। इसमें कई महिलाएं विधवा हो गई और कई बच्चे अनाथ हो गए। उस दौरान Jharkhand के हर गांव में जालियांवाला बाग की तरह कांड हुआ। कई आदिवासी मारा पीटा गया, कई मरे और कई जेल भी गए। दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने जंगल, पहाड़ और नदी में घूम घूम कर लक्ष्य को मंजिल तक पहुंचाया, लेकिन किस्मत ऐसी है कि दूसरी पार्टी ने Jharkhand पर कब्जा जमा लिया। Jharkhand में मार्च तक होगी बारह हजार शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand के युवाओं के लिए खुशखबरी है। राज्य में हजारों शिक्षकों की नियुक्तियां सरकार करने जा रही है। इससे स्कूलों में शिक्षकों की कमी भी दूर होगी और युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। नियुक्ति प्रक्रिया को जेपीएससी की ओर से हरी झंडी दे दी गई है। एक से डेढ़ माह के अंदर नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। बता दें, Jharkhand में मार्च तक बारह हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षा विभाग ने इस दिशा में कदम बढ़ा दिया है, जिसके तहत हाई स्कूलों में करीब छियानवे सौ और स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और मॉडल विद्यालय में तीन हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी।
इतना ही जेपीएससी के माध्यम से उनचालीस प्रधानाध्यापक की भी नियुक्ति की हरी झंडी मिल गई है। गौरतलब है कि राज्य भर में पैंतीस हज़ार चार सौ तीस स्कूल हैं, जिसमें वर्तमान में एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ नब्बे शिक्षक कार्यरत हैं। आंकड़ों के मुताबिक राज्य में कक्षा एक से पाँच में तीस छात्र पर एक शिक्षक, कक्षा छः से आठ में तेईस छात्र पर एक शिक्षक और कक्षा नौवीं और दसवीं में तैंतीस छात्र पर एक शिक्षक हैं। रांची डीसी ने कहा, सरकारी स्कूलों में शिक्षा के स्तर में सुधार करे। Ranchi जिले में साक्षरता दर को बढ़ाने और बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए सरकार और प्रशासन जोर शोर से जुटा हुआ है। इसी क्रम में डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर शिक्षा विभाग से जुड़ी योजनाओं की समीक्षा की। बता दें, Ranchi जिले की शिक्षा व्यवस्था को मजबूत करने के लिए Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने शिक्षा विभाग से संबंधित योजनाओं की समीक्षा की। बैठक में छात्रों के जाति प्रमाण पत्र बनाने, बैंक खाता खोलने की स्थिति, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, ई विद्या वाहिनी में शिक्षक छात्र की उपस्थिति, विद्यालय विकास अनुदान के उपयोग और विद्यालय कर अंगरोवन इत्यादि की विस्तारपूर्वक समीक्षा की गई। 26 जनवरी को लेकर सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद। गणतंत्र दिवस को लेकर एक तरफ जहां पूरा शहर अलर्ट मोड पर है, वहीं दूसरी तरफ एयरपोर्ट प्रशासन भी सुरक्षा के मद्देनजर एयरपोर्ट पर लगातार निगरानी बनाए हुए है। एयरपोर्ट प्रबंधन के साथ साथ सीआईएसएफ के जवान और जिला बल के जवान प्रतिदिन आने जाने वाले यात्रियों की गहन जांच कर रहे हैं। सीआईएसएफ और जिला बल के जवान विशेष निगरानी कर रहे हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ने भी सुरक्षा के मद्देनजर अपने सभी कर्मचारियों को विशेष दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें, सीआईएसएफ के डिप्टी कमांडेंट मनीष कुमार बताते हैं कि 15 अगस्त और 26 जनवरी को सरकारी की ओर से रूटीन अलर्ट जारी किया जाता है, जिसके अंतर्गत सीआईएसएफ के जवानों की संख्या में भी बढ़ोतरी की जाती है। डिप्टी कमांडेंट मनीष कुमार ने बताया है कि ऐसे तो सीआईएसएफ के जवान पूरे साल यात्रियों की सुरक्षा में तैनात रहते हैं। Jharkhand सरकार ला रही है हमीन कर बजट। Hemant सरकार ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट को हमीन कर बजट नाम दिया है। इसी नाम से जारी पोर्टल पर लोगों के सुझाव भी मांगे गए हैं। अब तक 830 से ज़्यादा सुझाव सरकार को मिले हैं। उन सुझावों की स्क्रीनिंग की जा रही है। आज वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में बजट पूर्व संगोष्ठी का आयोजन हुआ, जिसमें कई बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा हुई। Jharkhand में आर्थिक मामलों के जानकार प्रोफेसर हरीश्वर दयाल ने बताया है कि 2022-23 के बजट को हमर बजट नाम दिया गया था। नक्सल प्रभावित इलाकों में नौजवानों को स्वरोजगार से जोड़े। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंगलवार को टाटा कॉलेज मैदान में पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा की विकास परियोजना की समीक्षा करते हुए अधिकारियों को निर्देश दिया है कि नक्सल प्रभावित इलाकों में नौजवानों को स्वरोजगार से जोड़ने के उपाय किए जाएं। इस दौरान उन्होंने कहा है कि पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा जिले में नक्सल गतिविधियां थोड़ी ज़्यादा है, ऐसे में यहां विकास को और तेज करने की जरूरत है।
नौजवानों को रोजगार या स्वरोजगार से जोड़ने में अधिकारी अपनी जिम्मेदारी को निभाएं ताकि वे भटकाव का रास्ता न अपनाएं। बाबा नगरी में भाजपा ने लिया Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ का संकल्प। देश के द्वादश ज्योतिर्लिंग में एक बाबा बैद्यनाथ की नगरी में Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ का संकल्प भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक में लिया गया। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने ऐलान किया है कि मार्च में Ranchi की सड़क पर Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ का विशाल प्रदर्शन किया जाएगा। इसमें भाजपा के कार्यकर्ता ही नहीं, पूरे प्रदेश की लाखों जनता भी शामिल होंगी। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में जंगल राज है, राज्य में अराजकता की स्थिति है, कानून व्यवस्था चरमरा गई है, कोयला और बालू वाले इलाके के थानों की बोली लग रही है। इतना ही नहीं, अधिकारियों को भी हर महीने पद पर बने रहने के लिए रिचार्ज कराना होता है। सरकार ने प्रशासन को पशु तस्करों को नहीं पकड़ने का निर्देश दे रखा है। अब जनता रघुवर दास, अर्जुन मुंडा और बाबूलाल मरांडी के कार्यकर्ता से वर्तमान सरकार की तुलना कर रही है। थाना का निरीक्षण करने पहुंचे cm Hemant सोरेन। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन सोमवार को जब मुफस्सिल थाने का निरीक्षण करने पहुंचे तो थाने के हालात देखकर नाराज हो गए। थाने के हालात पर उन्होंने पुलिस अधीक्षक से कहा कि यह थाना कम और हार्डवेयर की दुकान ज़्यादा लग रहा है। उन्होंने कहा है कि थाने को थाना बनाकर रखो, कबाड़खाना नहीं। Ranchi में 25 और 26 जनवरी को लगेगा टूसू मेला। Ranchi के बुड्डू स्थित सूर्य मंदिर में 25 और 26 जनवरी को टूसू मेले का आयोजन किया गया है। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी सूर्य मंदिर परिसर में दो दिवसीय टूसू मेले को लेकर जोर शोर से तैयारी की जा रही है। इस टूसू मेले में बड़ी संख्या में पंच परगना सहित राज्य के विभिन्न इलाकों से लोग मेला देखने के लिए पहुंचेंगे। यहाँ न सिर्फ सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा, बल्कि आकर्षक झांकियाँ भी निकाली जाएगी। परंपरा के अनुसार ग्रामीण टूसू गीत संगीत पर नाचते गाते चौड़ल लेकर ढोल नगाड़े के साथ दर्जनों टीमें आकर्षक झांकी का प्रदर्शन करेंगी। धन्यवाद।